So hello and welcome, this is Tejas Raj Saxena and you are watching the review show. Well इस वीडियो में आज हम बात करेंगे XUV 700 के प्राइसिंग के बारे में। वेल, सबसे पहले बात की जाए इंजन्स के बारे में तो ये दोनों ही ऑप्शंस के साथ आपको देखने को मिलेगी, petrol as well as diesel. And अगर वेरिएंट्स के बारे में बात की जाए तो वेरिएंट्स इसके साथ आपको M X series and A X series देखने को मिलती है। ए एक्स सीरीज़ के बारे में बात की जाए तो एड्रीनो एक्स के नाम से ये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे एंड एड्रीनो एक्स के भी आपको काफ़ी सारे एन नंबर ऑफ फीचर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। एम एक्स सीरीज़ के बारे में अगर बात की जाए तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव सीटर वेरिएंट के ऑप्शन में देखने को मिलेगी। पेट्रोल का प्राइस रखा गया है 11.99 लैक्स एंड डीजल आपको 12.49 लैक्स का यहाँ पे एम एक्स सीरीज़ में देखने को मिलेगा। Now coming to the A X series, तो वो आपको A X three, A X five and A X seven के नाम से तीन वेरिएंट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। ये भी आपको पेट्रोल एंड डीजल में देखने को मिलेंगे एंड इसके साथ आपको manual as well as automatic transmission का ऑप्शन देखने को मिलेगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं ए एक्स थ्री के बारे में। वेल ए एक्स थ्री आपको फाइव सीटर वेरिएंट के कॉन्फ़िगरेशन में देखने को मिलेगा। वेल, इसमें आपको पेट्रोल का प्राइस 13.99 लैक्स से स्टार्टिंग देखने को मिल जाएगा मैनुअल ट्रांसमिशन में and 15.59 lakhs for the automatic transmission. A X three के डीजल के बारे में बात की जाए तो 14.59 लैक्स इसका मैनुअल आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा, 16.19 लैक्स का आपको ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा। Now coming to the A X five series, तो वो भी आपको फाइव सीटर वेरिएंट के ऑप्शन में देखने को मिलती है। पेट्रोल में जैसे कि आप देखते हैं तो मैनुअल ट्रांसमिशन आपको 14.99 लैक्स से स्टार्टिंग इसकी देखने को मिलेगी एंड ऑटोमेटिक की बात की जाए तो 16.59 लैक्स प्राइसिंग इसकी देखने को मिल जाएगी। डीजल के बारे में बात की जाए तो 15.59 लैक्स मैनुअल ट्रांसमिशन आपको देखने को मिलेगा, ऑटोमेटिक आपको 17.19 लैक्स का यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। चलिए अब बात करते हैं ए एक्स सेवन के बारे में, तो वो आपको सेवन सीटर के कॉन्फ़िगरेशन में देखने को मिलेगा। पेट्रोल वेरिएंट की बात की जाए तो 17.59 लैक्स से स्टार्टिंग प्राइस इसकी देखने को मिल जाएगी मैनुअल ट्रांसमिशन में एंड ऑटोमेटिक आपको 19.19 लैक्स का यहाँ पे देखने को मिलेगा। डीजल की स्टार्टिंग अगर बात की जाए ए एक्स सेवन की तो 18.19 लैक्स आपको यहाँ पे मैनुअल ट्रांसमिशन इसका देखने को मिलेगा एंड 19.79 लैक्स आपको ऑटोमेटिक इसके साथ आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। एंड अगर आप ए एक्स थ्री या ए एक्स फाइव में सेवन सीटर का कॉन्फ़िगरेशन लेना चाहते हैं तो एडिशनल आपको यहाँ पे 60,000 एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे, तो आप यहाँ पे सेवन सीटर कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन ले सकते हैं। एंड ये ऑप्शन आपको सिर्फ कुछ ही वेरिएंट्स में देखने को मिलेगा, A X three diesel manual, A X five petrol manual, A X five diesel manual and A X five diesel automatic में ये ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। वेल ऑप्शनल पैकेजेस के बारे में अगर बात की जाए तो लग्जरी पैक यहाँ पे आपको अवेलेबल किया जाएगा on A X seven automatic variant में ये आपको देखने को मिलेगा एंड वो आपको एक्स्ट्रा एडिशनल एट लैक्स प्राइस करेगा। एंड ऑल व्हील ड्राइव का ऑप्शन आपको अवेलेबल किया जाएगा A X seven diesel automatic में, जो कि आपको 1.3 लैक्स एडिशनल यहाँ पे ऑफर किया जाएगा। वेल, ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अट्रैक्टिव एंड काफ़ी सेटल्ड यहाँ पे प्राइसिंग देखने को मिलती है एंड काफ़ी जस्टिफाइड भी है, डेफिनेटली देखने को मिलने वाली है। कंपटीशन के बारे में अगर बात की जाए तो कंपटीशन के हिसाब से काफ़ी अच्छी ऑफरिंग्स के साथ ये देखने को मिलती है। एंड अगर बात की जाए वेरिएंट्स एंड ऑप्शंस के बारे में तो काफ़ी डिफरेंट टाइप के वो आपको कंपटीशन के हिसाब से देखने को मिलते हैं। साथ ही के साथ आप देखते हैं तो आपको काफ़ी मॉडर्न एयर फीचर्स भी यहाँ पे डेफिनेटली देखने को मिलने वाले हैं। So this was all about the XUV 700 pricing video. So I hope you enjoyed my videos. So do hit like, share and subscribe to my channel for more such crazy updates. And you can follow me on Instagram as well. Link आपको description में देखने को मिल जाएगी। तो चलिए, it's bye for now and hope to see you soon. Me signing off.